तो आज की वीडियो में जो हमारी पिज़्ज़ा ट्रैकिंग सीरीज़ है उसको कंटिन्यू करेंगे। तो लास्ट वीडियो में हमने जो हमारा फोल्डर स्ट्रक्चर है उसको बनाया था और जो Express सर्वर है उसको सेटअप किया था, और अभी जो आगे का काम है हमारा इस वीडियो में करेंगे। And we are starting right now. Hello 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 friends, my name is Rakesh and welcome to another video. अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आप अपनी प्रोग्रामिंग स्किल को ग्रो करना चाहते हैं तो अभी स्टार्ट कीजिए सब्सक्राइब और बेल का आइकन प्रेस करके, so you don't miss anything. All right, तो चलिए मैं अपना टेक्स्ट एडिटर ओपन करता हूँ और यहाँ पे देखते हैं हमारी जो स्टेप है अभी नेक्स्ट स्टेप वो क्या है। देखिए, जैसे कि हमने बात की थी कि इस वीडियो में हम जो गिट है उसको भी यूज़ करेंगे, तो अभी हमें सबसे पहले यहाँ पे गिट जो है उसको सेटअप करना है। तो सबसे पहले हमें चेक करना होगा कि ये जो गिट है हमारे सिस्टम के ऊपर इंस्टॉल्ड है या नहीं है। तो उसके लिए चलते हैं अपने टर्मिनल में और यहाँ पे आपको टाइप करना है। देखिए, एक टर्मिनल विंडो मैं ओपन करता हूँ, ये है, और यहाँ पे टाइप करेंगे गिट और यहाँ पे करना है वर्जन, एंटर। और जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, देखिए ये गिट वर्जन 2.24 जो दिखा रहा है, इसका मतलब मेरे सिस्टम के ऊपर जो गिट है वो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अगर आपके सिस्टम पे ये गिट इंस्टॉल नहीं है तो सिंपली आपको जाना है, यहाँ पे टाइप करना है गिट, और ये देखिए ये जो वेबसाइट है ये खुलेगी। आपको यहाँ पे जाना है नीचे, देखिए यहाँ पे जो डाउनलोड्स है इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो हमें मैक के लिए, विंडोज़ के लिए या फिर लिनक्स के लिए जो भी वर्जन है आपको डाउनलोड करना है। और इसको इंस्टॉल करने के बाद आपको फिर से एक बार टर्मिनल या फिर जो कमांड प्रॉम्प्ट है उस पर जाके चेक करना है सेम कमांड जो गिट वर्जन है। तो यहाँ पे आपको वर्जन दिखाएगी और ये वर्जन अगर आपको दिखा रही है इसका मतलब आपने सक्सेसफुली जो है गिट जो है उसको इंस्टॉल कर दिया। तो अभी सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो गिट है हमें क्यों चाहिए होगा। तो गिट बेसिकली यूज़ होता है जब भी आ, कोई भी प्रोजेक्ट के ऊपर अगर मल्टीपल डेवलपर्स काम कर रहे हैं तो जो वर्जन कंट्रोल है, अलग-अलग डेवलपर्स अलग-अलग जो चेंजेस है वो करेंगे कोड के अंदर, तो इसको हमें अलग से सेपरेट करना होगा। तो ये गिट बहुत काम की चीज़ है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो गिट रेपो है उसको सेटअप करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं जो फोल्डर है रियलटाइम पिज़्ज़ा जो हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर है उसके अंदर मैं हूँ। इसके अंदर अगर देखेंगे तो ये जो सारे फोल्डर जो है हमने क्रिएट किए थे लास्ट वीडियो में, ये सारे हैं। तो यहाँ पे हमें जो गिट है वो सेटअप करना है, जो रिपोजिटरी है। तो उसको सेटअप करने के लिए सबसे पहले तो आपको टाइप करना होता है गिट इनिट और एंटर करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इनिशियलाइज एम्प्टी गिट रिपॉजिटरी। और हाँ, ये गिट और गिटहब ये दोनों अलग चीज़ें हैं। देखिए गिट एक प्रोग्राम है और गिटहब एक सर्विस है, एक कंपनी है जो कि इंटरनली गिट यूज़ करती है। तो यहाँ पे हमने जो गिट प्रोग्राम है उसको इंस्टॉल किया हुआ है और जैसे हमने गिट इनिट कर दिया तो इसने हमारे प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर एक एम्प्टी रिपॉजिटरी जो है वो क्रिएट कर दी। अभी अगर हम टेक्स्ट एडिटर में जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कोई भी रिपॉजिटरी हमें नहीं दिख रही है और इसका रीज़न ये है कि ये जो रिपॉजिटरी होती है वो स्टार्ट होती है डॉट से। यहाँ पे अगर आप देखोगे, देखिए पिज़्ज़ा फोल्डर के अंदर, RealTime pizza फोल्डर के अंदर डॉट गिट नाम की जो है, जो फोल्डर है वो यहाँ पे क्रिएट हुआ है। तो अगर यहाँ पे अगर जाके हम देखेंगे, देखिए ये हमारा फोल्डर है RealTime pizza, इसके अंदर अगर देखेंगे तो यहाँ पे देखिए डॉट गिट नाम से हमें जो फोल्डर है वो दिख रहा है। ये हमारी रिपोजिटरी है जो लोकल है और ये अगर आपको नहीं दिख रही है तो ये बाय डिफ़ॉल्ट हिडन होती है। अगर आप मैक के ऊपर शिफ्ट कमांड और डॉट अगर प्रेस करोगे तो ये हाइड हो जाएगी और फिर से अगर उसको करेंगे तो ये विजिबल हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पे हमारी जो एम्प्टी रिपोजिटरी है वो अभी क्रिएट हो गई और यहाँ पे आप देख सकते हो कि हम अभी है मास्टर ब्रांच के ऊपर। तो लास्ट वीडियो में जितना भी काम हमने किया था यहाँ पे हम इसको इस रिपोजिटरी के अंदर ऐड करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको कमांड रन करनी है गिट स्टेटस। देखिए यहाँ पे अगर देखेंगे तो सारे फोल्डर्स यहाँ पे हमें दिख रहे हैं कि कौन से फोल्डर्स हमें यहाँ पे अवेलेबल है उसके अंदर ऐड करने के लिए। लेकिन देखिए ये जो रिपोजिटरी है उसको हम बाद में जो गिटहब है उसके ऊपर पुश करेंगे तो हमें वहाँ पे ये जो नोड मॉड्यूल्स फोल्डर है या फिर जो भी हमारे डॉट ई एन वी फाइल होती है अभी तक हमारे पास नहीं है, ये हम बाद में क्रिएट करेंगे जिसके अंदर हम जो हमारे सारे क्रेडेंशियल्स है, जो प्राइवेट चीज़ें है वो रखेंगे। तो हम नहीं चाहते कि वो चीज़ें जो है वो रिपोजिटरी के अंदर स्टोर हो जाए। तो उसके लिए आपको क्या करना होता है, एक फ़ाइल यहाँ पे रूट फोल्डर के अंदर क्रिएट करनी होती है और उसको नाम आपको देना होता है डॉट गिट इग्नोर। देखिए ये फाइल का नाम जो है यही होना चाहिए, डॉट गिट इग्नोर। और इसके अंदर आपको लिखना होता है कि कौन सी कौन सी फाइल्स जो है हमें इग्नोर करनी है, हमें ऐड नहीं करनी है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो नोड मॉड्यूल्स को लिखते हैं इस तरह से, और यहाँ पे अगर देखोगे आप यहाँ पे डॉट डी एस स्टोर जो है वो भी दिख रहा है। तो मैं चाहता हूँ कि ये भी हमें वहाँ पे ऐड नहीं करना है, तो इसको कॉपी करके मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। और इसी तरह से और भी फाइल जब ये डॉट ई एन वी फाइल हम बनाएंगे तो उसको यहाँ पे ऐड करेंगे। देखिए अभी इसको सेव करूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हो ये लिस्ट में आया है डॉट डी एस और नोड मॉड्यूल्स यहाँ पे हमें दिखा रहा है। अगर अभी मैं फिर से ये कमांड रन करता हूँ गिट स्टेटस, तो देखिए अभी क्या होगा, ये जो नोड मॉड्यूल्स है हमें लिस्ट के अंदर नहीं दिख रहा है और ये, ये जो नई फाइल है गिट इग्नोर ये हमें दिख रही है और डॉट डी एस जो था वो भी यहाँ पे नहीं दिख रहा है। ओके, तो अभी जो नेक्स्ट कमांड है आपको रन करनी है गिट ऐड और इसके आगे आपको जो फाइल का नाम है जो आपको ऐड करना है वो लिखना है। लेकिन यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल फाइल्स है तो आप सिर्फ यहाँ पे अगर डॉट करोगे तो जितनी भी फाइल्स हमें यहाँ पे दिख रही थी अभी वो सारी हमारी ऐड हो जाएगी स्टेजिंग पे। देखिए अभी एंटर करूँगा और फिर से जो कमांड है वो रन करते हैं गिट स्टेटस। अभी यहाँ पे देखिए पूरा जो है वो ग्रीन हो गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि चेंजेस टू बी कमिटेड, तो ये जो सारे चेंजेस है वो यहाँ पे ऐड कर दिए। अभी हमें इसको करना है कमिट। तो कमिट करने के लिए सिंपली आपको लिखना है गिट कमिट और यहाँ पे डैश एम आपको लिखना है मैसेज के लिए। यहाँ पे हम मैसेज दे सकते हैं कि जो कमिट्स है इसके अंदर हमने क्या-क्या काम किया है। तो यहाँ पे सिंपली हम करते हैं इनिशियल, ये पहला कमिट है इसलिए मैंने यहाँ पे इसको इनिशियल जो है वो मैसेज दे दिया। ओके, इसको करेंगे एंटर और ये देखिए ये जो पूरा कोड है हमारा, जितना भी काम हमने लास्ट वीडियो में किया था वो हमारे रेपो के अंदर स्टोर हो गया। ओके, अगर अभी हम करेंगे गिट स्टेटस, यहाँ पे आप देख सकते हो on branch master nothing to commit, मतलब सारा जो कोड है हमने ऑलरेडी इसको कमिट कर दिया, स्टोर कर दिया। तो अभी चलते हैं अपने टेक्स्ट एडिटर के अंदर और यहाँ पे हमारे पास plan dot T X T file है, उसके अंदर देखते हैं क्या है। देखिए गिट सेटअप और फर्स्ट कमिट हमने यहाँ पे कर दिया, इसको मैं ओके कर देता हूँ। अभी जो हमारा नेक्स्ट काम है वो है इंस्टॉल laravel mix. तो अभी देखते हैं कि ये laravel mix क्या है और इसको हमें क्यों इंस्टॉल करना है। देखिए सबसे पहले चलते हैं और यहाँ पे टाइप करते हैं laravel mix और ये laravel mix डॉट कॉम जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे हमें जाना है। और जैसे कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, देखिए an elegant wrapper around webpack. यहाँ पे हम चाहते हैं कि जो हमारी मॉडर्न जावास्क्रिप्ट है, जो लेटेस्ट फीचर्स है जावास्क्रिप्ट के, ये हमें यहाँ पे यूज़ करने हैं। जावास्क्रिप्ट का जो मॉड्यूल सिस्टम है ये भी हमें यूज़ करना है हमारे क्लाइंट साइड पे, और इसके साथ में हमें, अ, जो सी एस एस के लिए सास यूज़ करना है।
लेकिन इसको यूज़ करने के लिए हमें कोई तो टूल चाहिए ताकि ये जो पूरा कोड है हमारा उसको कंपाइल करके जो अपना पब्लिक फोल्डर है उसके अंदर जो है उसको स्टोर करे। तो यहाँ पे बहुत सारे टूल्स हैं जो हमारी ये काम करने में मदद करते हैं, जैसे कि वेब पैक हो गया या फिर गल्प हो गया, पार्सल जेएस हो गया, बहुत सारे टूल्स हैं। तो यहाँ पे हम वेब पैक यूज़ कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि वेब पैक अगर यूज़ करेंगे तो हमें कुछ मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन जो है वो उसमें करना होता है, और ये प्रोजेक्ट हमारा थोड़ा सा बिगिनर्स फ्रेंडली है, तो मैंने सोचा कि यहाँ पे क्यों ना हम laravel mix यूज़ करें। तो ये इंटरनली वेब पैक ही यूज़ करता है, लेकिन जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आपको ना के बराबर यहाँ पे करना होता है। एंड बाय द वे ये laravel mix जो है, जो लारावेल फ्रेमवर्क है उसके अंदर ये काम करता है, लेकिन इसकी एक खासियत ये है कि ये सिर्फ लारावेल के अंदर ही नहीं, ये एक स्टैंड अलोन प्रोजेक्ट, मतलब हम हमारा जो प्रोजेक्ट है इसके अंदर भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे इंस्टॉल करना है। तो उसके लिए आपको जाना है डॉक्यूमेंटेशन पे और यहाँ पे देखते हैं, देखिए लारावेल प्रोजेक्ट, ये हमारा लारावेल प्रोजेक्ट नहीं है तो इसको स्किप करेंगे। और यहाँ पे देखिए स्टैंड अलोन प्रोजेक्ट, ये हमें चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या दिया है उन्होंने कि जो प्रोजेक्ट है वो क्रिएट कर दो, जो हमने ऑलरेडी कर दिया है। और आपको सिंपली क्या करना है, ये जो कमांड है npm install laravel mix save dev, इसको हम कॉपी करेंगे और चलते हैं अपने टर्मिनल के अंदर और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। और देखिए हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं यार्न, तो हम इसको निकाल सकते हैं npm install और यहाँ पे आपको लिखना है yarn add, और ये जो सेव डेव है इसकी जगह आप लिख सकते हो डैश डी। तो ये सेव डेव और डैश डी जो है वो सेम काम करते हैं, जो कि है हमारी डिपेंडेंसी, उसको ऐड करना है हमें किस टाइप की डिपेंडेंसी के अंदर। जैसे कि हमने पैकेज डॉट जेसन के अंदर देखा था, यहाँ पे दो टाइप की डिपेंडेंसीज होती है, एक होती है नॉर्मल मेन डिपेंडेंसीज और दूसरी होती है डेव डिपेंडेंसीज। तो डैश डी जब भी हम करेंगे तो उसको ये ऐड करेगा हमारे डेव डिपेंडेंसीज के अंदर। हमें प्रोडक्शन पे ये जो पैकेज है वो नहीं चाहिए, इसको सिर्फ चाहिए हमें डेवलपमेंट के टाइम पे। ओके, तो यहाँ पे इसको करेंगे अभी एंटर और ये इसको इंस्टॉल कर देगा। देखिए इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ा सा टाइम ले सकता है। ये यहाँ पे इंस्टॉल हो गया। अभी चलते हैं हमारे पैकेज डॉट जेसन के अंदर और यहाँ पे आप देख सकते हो laravel mix यहाँ पे हमें अभी दिख रहा है हमारे डेव डिपेंडेंसीज के अंदर। अभी चलते हैं डॉक्यूमेंटेशन पे और यहाँ पे देखते हैं और क्या करना है। अभी हमें क्या करना है कि ये जो कमांड है ये हमें रन करनी है।
तो यहाँ पे टर्मिनल में चलते हैं और यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ। तो यहाँ पे ये सिंपली एक फ़ाइल जो है वो कॉपी कर रहा है। कहाँ से? नोड मॉड्यूल्स के अंदर जो हमने अभी इंस्टॉल किया था laravel mix, उसके अंदर एक webpack dot mix dot J S जो कॉन्फ़िगरेशन फाइल है ये वहाँ से अभी कॉपी करेगा और इसको पेस्ट करेगा कहाँ पे, हमारे रूट फोल्डर के अंदर। देखिए अगर मैं इसको एंटर करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हो आप webpack dot mix dot J S जो है ये फाइल यहाँ पे आ गई। और इसमें आप देख सकते हो पूरा जो डॉक्यूमेंटेशन है, कौन सी कौन सी मेथड्स हमें यहाँ पे अवेलेबल है, पूरा इसमें लिखा हुआ है। लेकिन हमें सिंपली एक जो लाइन है ये यूज़ करनी है। देखिए अभी क्या करना है हमें, हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि ये जो रिसोर्सेस के अंदर, देखिए रिसोर्सेस के अंदर जो जेएस है और एस सी एस एस है, इनके अंदर जो फाइल है वो हमें कंपाइल करके पब्लिक फोल्डर के अंदर जो सी एस एस और जेएस है उसके अंदर हमें स्टोर करनी है। तो उसके लिए यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए मिक्स डॉट जे एस यहाँ पे लिखा हुआ है, ये एक मेथड है हमारे जावास्क्रिप्ट के लिए। तो यहाँ पे हमें सबसे जो पहला ऑप्शन है वो हमें देना होता है कि कौन सी फाइल आपको कंपाइल करनी है, और जो सेकंड पैरामीटर होता है वो कहाँ पे आपको इसको स्टोर करना है कंपाइल होने के बाद। तो यहाँ पे सिंपली इसको एडिट करेंगे और हमारा है रिसोर्सेस के अंदर जेएस नाम का फोल्डर है और उसके अंदर है ऐप डॉट जे एस। देखिए ये वाली ऐप डॉट जे एस, और इसको हमें स्टोर कहाँ पे करना है, यहाँ पे सिंपली आपको लिखना है पब्लिक फोल्डर, और पब्लिक फोल्डर के अंदर हमारे पास जेएस नाम का फोल्डर है और उसके अंदर है ऐप डॉट जे एस। ये हो गया जावास्क्रिप्ट के लिए। अभी इसी तरह से सेम चीज़ हमें करनी है हमारे सास के लिए। तो यहाँ पे लिखेंगे रिसोर्सेस, और रिसोर्सेस के अंदर हमारे पास एस सी एस एस नाम का फोल्डर है, यहाँ पे देख सकते हो आप, और उसके अंदर है app dot S C S S, और इसको हमें स्टोर कहाँ पे करना है, पब्लिक के अंदर C S S app dot C S S. देखिए पब्लिक के अंदर सी एस एस नाम का फोल्डर है और उसके अंदर है ऐप डॉट सी एस एस। और बस इतना ही कॉन्फ़िगरेशन हमें यहाँ पे करना है। अगर हम यहाँ पे जो प्लेन वेब पैक है वो यूज़ करते थे तो हमें बहुत सारा जो कॉन्फ़िगरेशन है वो करना पड़ता था, लेकिन laravel mix की वजह से आपको सिंपली एक लाइन यहाँ पे ऐड करनी है और आपका पूरा काम जो है वो हो जाएगा। इसको अभी सेव करते हैं और इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ, इसको भी क्लोज़ कर देता हूँ, और हमें और जाना होगा डॉक्यूमेंटेशन पे उनके। और यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें जो है वो हमने ऑलरेडी कर दी। और उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए यहाँ पे स्क्रिप्ट्स, हमें कुछ स्क्रिप्ट चाहिए हमें एन पी एम के लिए या फिर यान हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं ताकि जो हमारी फाइल्स है वो कंपाइल हो जाए। तो मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी कर लेता हूँ ये जो है पूरा, और चलते हैं अपने पैकेज डॉट जेसन के अंदर।
और जो स्क्रिप्ट्स है यहाँ पे मैं इसको करता हूँ पेस्ट इस तरह से। अभी देखिए जो डेव है ये हमारे पास ऑलरेडी है तो इसको मैं निकाल देता हूँ। और ये हॉट जो है वो भी हमें नहीं चाहिए। और देखिए ये जो प्रॉड है इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको दिखे अच्छे से। देखिए ये जो प्रॉड है ये हमें चाहिए होगा जब हम हमारा प्रोजेक्ट है उसको प्रोडक्शन के लिए बिल्ड करेंगे। तो यहाँ पे ये सिंपली क्या कर रहा है, N P M run production, मतलब ये रन कर रहा है ये वाली स्क्रिप्ट। तो ये एक थोड़ा एलियास है उसके लिए, या फिर शॉर्टकट आप जिसको बोल सकते हो। तो ये जो शॉर्टकट है ये भी मैं निकाल देता हूँ, हमें नहीं चाहिए फ़िलहाल के लिए। तो हमारे पास अभी बचा है डेवलपमेंट जो हमें अभी चाहिए होगा। और ये जो वॉच है ये सेम कमांड है, डेवलपमेंट स्क्रिप्ट ही है, लेकिन ये क्या करती है, वॉच करती है। मतलब आप फाइल जैसे चेंज करोगे तो आपको मैनुअली उसको फिर से रिकम्पाइल नहीं करना पड़ेगा। ये हमारे लिए ऑटोमेटिक जैसे फाइल चेंज होती है वो उसको पूरा कंपाइल जो है वो कर देगा। और ये जो है ये हमें चाहिए होगा प्रोडक्शन के लिए, जब भी हमारा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो इसमें ये बहुत सारे काम करता है, जैसे कि आपको फाइल जो है वो मिनीफाई करनी है या फिर ऑप्टिमाइज़ करना है, इमेजेस आपकी जो है उसको ऑप्टिमाइज़ करना है, तो ये पूरा काम इसमें हो जाएगा ये प्रोडक्शन स्क्रिप्ट के अंदर। लेकिन हमें अभी डेवलपमेंट के लिए सिंपली ये एक कमांड चाहिए जो कि हमारा N P M run development ये हो जाएगा, ये स्क्रिप्ट रन हो जाएगी और ये इसको करेगा वॉच। ओके, अभी चलते हैं डॉक्यूमेंटेशन पे और यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्रॉस ई एन वी जो है वो यूज़ हो रही है, तो उसको भी हमें यहाँ पे इंस्टॉल करना होगा। देखिए N P M install cross E N V save dev यहाँ पे लिखा हुआ है। तो टर्मिनल में चलते हैं और यहाँ पे करते हैं यार्न ऐड और इसको मैं पेस्ट करूँगा और अभी करता हूँ एंटर। देखिए ये इसको इंस्टॉल कर देगा, ये हो गया। और अभी चलते हैं फिर से हमारे टेक्स्ट एडिटर में, इसको मैं सेव कर देता हूँ। तो अभी चेक करते हैं कि ये laravel mix जो है वो काम कर रहा है कि नहीं। तो उसके लिए जाना है हमें हमारे रिसोर्सेज फोल्डर के अंदर और जेएस, देखिए ऐप डॉट जे एस, यहाँ पे अगर मैं सिंपली करता हूँ console dot log hello from app J S और इसको मैं करता हूँ सेव। और इसी के साथ में सास भी चेक करेंगे। यहाँ पे सिंपली एक वेरिएबल मैं बनाता हूँ, यहाँ पे कुछ कलर सेट करते हैं इसके उसमें, फिलहाल के लिए यहाँ पे रेड करते हैं जस्ट फॉर टेस्टिंग, और इसको मैं सेव कर देता हूँ। और अभी चेक करेंगे यहाँ पे देखिए पब्लिक फोल्डर के अंदर C S S app dot C S S अभी तक ये एम्प्टी है, और जे एस देखिए ये भी यहाँ पे एम्प्टी है। अभी हमें क्या करना है, हमें जो laravel mix है उसको अभी स्टार्ट करना है।
तो उसके लिए आपको जाना है टर्मिनल पे, और जैसे कि आपने यहाँ पे देखा था, देखिए पैकेज डॉट जेसन के अंदर हमें ये जो स्क्रिप्ट है वॉच, ये अभी हमें रन करनी है। तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, और आप स्क्रिप्ट किस तरह से रन कर सकते हो, एन पी एम रन और कमांड का जो नाम है, स्क्रिप्ट का जो नाम है वो यहाँ पे देना है। लेकिन हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं यान, तो आपको सिंपली करना है यान एंटर। और ये देखिए ये अभी जो भी डिपेंडेंसीज इसको चाहिए वो इंस्टॉल कर दे रहा है laravel mix, और ये थोड़ी देर में जो है वो कंपाइल जो है वो पूरा कर देगा इसको। ये फर्स्ट टाइम थोड़ा सा टाइम ले सकता है, तो थोड़ा सा वेट करते हैं। तो देखिए इसका जो इंस्टॉलेशन है ये कंप्लीट हो गया, और उसने क्या किया, सास लोडर हमें इंस्टॉल कर दिया, सास इंस्टॉल कर दिया, और यहाँ पे, अ, यू आर एल लोडर जो है हमें चाहिए होगा वो भी इसने इंस्टॉल कर दिया। अभी फिर से ये जो कमांड है उसको रन करेंगे यान वॉच। तो यहाँ पे देख सकते हो आप कुछ एरर दिख रही है। देखिए क्या है, देखते हैं, cross E N V command not found. हमने क्रॉस ई एन वी जो है उसको इंस्टॉल किया था, लेकिन ये इसको नहीं मिल रही है, और ये मतलब कभी-कभी हो जाता है ये जो प्रॉब्लम है। आपको सिंपली क्या करना है, इसको फिर से जो है यहाँ पे इंस्टॉल करना है। देखिए यान ऐड क्रॉस ई एन वी, मैं फिर से ये जो कमांड है उसको रन करूँगा और वेट करते हैं। तो ये यहाँ पे इंस्टॉल हो गया। अभी रन करते हैं यान वॉच, देखिए एंटर, और ये देखिए ये अभी यहाँ पे बिल्ड हो रहा है और ये कंप्लीट हो गया। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि देखिए पूरा साइज़ हमें दिखा रहा है, कितना साइज़ का जो है, आ, कौन सी फाइल है। अभी चलते हैं अपने पब्लिक फोल्डर के अंदर, यहाँ पे जो जेएस फोल्डर के अंदर ऐप डॉट जे एस है, यहाँ पे अगर मैं इसको ओपन करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारा कोड यहाँ पे अभी हमें दिख रहा है। और ये जो दिख रहा है आपको ये वेब पैक का थोड़ा सा कॉन्फ़िगरेशन है, इसको आप इग्नोर कर सकते हो। लेकिन थोड़ा सा नीचे अगर जाते हैं तो यहाँ पे देखिए कंसोल डॉट लॉग जो हमने लिखा था हमारे ऐप डॉट जे एस के अंदर, ये यहाँ पे दिख रहा है हमें, ये अभी कंपाइल हो चुका है। और इसी तरह से अगर चलते हैं अपने देखिए सी एस एस फोल्डर के अंदर ऐप डॉट सी एस एस, यहाँ पे देखिए कुछ भी हमें नहीं दिख रहा है। और इसका रीज़न ये है, यहाँ पे सिंपली हमने वेरिएबल का नाम लिखा था, देखिए app dot S C S S, हमें कोई तो स्टाइल यहाँ पे देनी होगी, तो यहाँ पे सिंपली करते हैं बॉडी और बैकग्राउंड, और ये जो वेरिएबल है यहाँ पे इसको असाइन कर देते हैं इस तरह से। अगर अभी मैं इसको सेव करूँगा, अभी मैनुअली हमें यहाँ पे कंपाइल नहीं करना पड़ेगा क्योंकि हमने वॉच जो कमांड है वो रन की है। तो अभी देखते हैं यहाँ पे, देखिए टर्मिनल में यहाँ पे जो है कंपाइल यहाँ पे दिखा रहा है। और अभी चलते हैं अपने App dot C S S के अंदर जो पब्लिक फोल्डर के अंदर है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये बॉडी बैकग्राउंड रेड यहाँ पे कंपाइल होके, यहाँ पे वेरिएबल नहीं, जो कंपाइल्ड कोड है यहाँ पे हमें दिख रहा है। ओके, तो अभी इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। अभी ये हमारा कंप्लीट हो गया, इसको ओके कर देता हूँ। अभी नेक्स्ट काम जो है वो है इंस्टॉल tailwind css। तो इस प्रोजेक्ट में हम tailwind css भी थोड़ा सा यूज़ करने वाले हैं ताकि हमारा जो काम है वो थोड़ा सा फास्ट हो जाए। तो आपको जाना है सिंपली tailwind css के वेबसाइट पे, यहाँ पे टाइप करेंगे tailwind css और ये वेबसाइट यहाँ पे खुलेगी। आपको जाना है गेट स्टार्टेड पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे npm की मदद से या फिर यान की मदद से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन इस प्रोजेक्ट के लिए मैं थोड़ा सा इसको सिंपल रखना चाहता हूँ, इसलिए सिंपली हम जो CDN है उसको यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे अगर नीचे आते हैं और थोड़ा सा नीचे हमें आना है, CDN यहाँ पे सर्च करते हैं तो यहाँ पे देखिए ये CDN link है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और चलते हैं अभी अपने रिसोर्सेज के अंदर जो व्यूज़ है, देखिए home dot E J S, और यहाँ पे क्या करता हूँ, जो हमारा बॉयलर प्लेट है उसको जनरेट करते हैं इस तरह से, और यहाँ पे इसको करता हूँ पेस्ट, जो हमारा tailwind css है। और हाँ, अगर आपको tailwind css के बारे में पता नहीं है तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक क्रैश कोर्स बनाया है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर यहाँ पे राइट साइड में अभी मिल जाएगा। तो चाहे तो आप उसको पहले देख सकते हो ताकि यहाँ पे आपको जो चीज़ें हैं थोड़ी सी ईजी लगे। और इसी तरह से यहाँ पे और एक लिंक टैग मैं ओपन करूँगा और यहाँ पे देना है आपको CSS के अंदर जो app dot C S S है, जो फाइल हमारी कंपाइल होके आ रही है उसको हम यहाँ पे इंक्लूड कर रहे हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर। और इसी तरह से यहाँ पे स्क्रिप्ट टैग ओपन करेंगे जो जावास्क्रिप्ट के लिए होगा, और यहाँ पे करना है सोर्स, और इसी तरह से JS के अंदर जो app dot J S है यहाँ पे इंक्लूड कर दिया। अभी इस प्रोजेक्ट में हम गूगल फॉन्ट यूज़ करने वाले हैं। देखिए अगर यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे टाइप करेंगे गूगल फॉन्ट लैटो और ये खुल जाएगा। देखिए यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है जो भी चाहिए। मैं सिलेक्ट करूँगा जो लाइट है और उसके साथ में ये नॉर्मल और ये बोल्ड वाला एक सिलेक्ट करते हैं। और फिर आपको जाना है यहाँ पे एम्बेड, ये जो है इसको कॉपी करना है और इसको यहाँ पे करते हैं पेस्ट। देखिए इस तरह से तो हमारा फ़ॉन्ट भी यहाँ पे आ गया। अभी इसको मैं सेव करूँगा और चलते हैं अपने टर्मिनल में, और हमें यहाँ पे अभी रन करना है अपना नोड सर्वर जो अपना प्रोजेक्ट है। तो उसके लिए सिंपली हमें करना है यार्न डेव। तो ये हमने लास्ट वीडियो में देखा था और इसको एंटर करेंगे तो ये देखिए लिसनिंग ऑन 3300। चलते हैं ब्राउज़र में और यहाँ पे करते हैं लोकल होस्ट 3300 एंटर, और ये देखिए हमारा होम पेज। अभी चलते हैं अपने एडिटर के अंदर और यहाँ पे लिखते हैं एच वन Hello from home page. Save करेंगे और रिफ़्रेश, तो देखिए हेलो फ्रॉम होम पेज। और यहाँ पे फॉन्ट थोड़ा सा चेंज हुआ है, मतलब tailwind css हमारा अभी काम कर रहा है। लेकिन यहाँ पे जो हमने बॉडी को बैकग्राउंड कलर रेड दिया था अपने CSS फाइल के अंदर, ये यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो इसका एक रीज़न है। देखिए यहाँ पे अगर राइट क्लिक करके मैं इंस्पेक्ट करूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे एरर आई है कि माइम टाइप टेक्स्ट HTML इस टाइप की। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हमने इस तरह से जो फाइल है हमारी इंक्लूड कर दी, ये CSS फाइल है, लेकिन सर्वर हमारा बाय डिफ़ॉल्ट जो है रिस्पॉन्स देता है हमें जो HTML है, टेक्स्ट HTML। लेकिन हमें Express को बताना होगा अगर ये CSS फाइल है तो हमें रिस्पॉन्स जो चाहिए वो CSS रिस्पॉन्स चाहिए। तो उसके लिए हमें क्या करना है, सिंपली आपको जाना है। देखिए इसको सबको क्लोज़ कर देता हूँ ताकि कन्फ्यूजन यहाँ पे ना हो। इसको भी क्लोज़ कर देता हूँ, ये भी और ये भी। और यहाँ पे चलते हैं अपने सर्वर डॉट जे एस के अंदर। यहाँ पे सिंपली आपको बताना है एसेट्स कहाँ पे रखे हैं। तो सिंपली यहाँ पे आपको ऐप यूज़ करना है, ऐप डॉट यूज़ और Express, और Express के ऊपर एक मिडलवेयर आपको यूज़ करना है, वो है स्टैटिक। और ये होगी एक फंक्शन और इसको पास करना है जो हमारा स्टैटिक फोल्डर है वो कौन सा है। तो अपने केस में ये है पब्लिक। अभी मैं इसको सेव करूँगा और चलते हैं अपने ब्राउज़र में, यहाँ पे करता हूँ रिफ़्रेश, और ये देखिए जो एरर थी वो चली गई और जो हमारा बैकग्राउंड कलर रेड है वो आ गया। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो कंसोल लॉग हमने किया था वो भी हमें यहाँ पे दिख रहा है। ओके, तो अभी इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ और चलते हैं अपने app dot S C S S के अंदर, जो कि है रिसोर्सेज के अंदर। देखिए app dot S C S S, और यहाँ पे मैं इसको हटा देता हूँ। देखिए इस टाइप के कलर्स हमें नहीं चाहिए। रिफ़्रेश, और ये कलर जो है वो चले गए। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। जो हमारा आगे का काम है वो हमारे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए and I will see you in the next video. तब तक के लिए हैप्पी coding.